अगर आप विभिन्न तरह की नई भर्तियों की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपके लिए बड़ी अपडेट लेकर आए हैं कि कब कौन सी भर्ती आने वाली है और कब उसकी परीक्षा होने वाली है। साथ में कस्तूरबा गांधी विद्यालय में जो शिक्षिका के पर भर्ती आई हुई है तो किस ज़िले में कितने पद रिक्त हैं उस पर भी अपडेट हम आपको देंगे। तो सबसे पहले वही अपडेट आप ले लीजिए। ये एक लिस्ट है जहाँ पर हम आपको जानकारी दे देते हैं 2023-24 में जो आपका KGBV के लिए यहाँ पर पोस्ट है वो आप लखनऊ की अगर बात करें तो सैंतालीस, हाथरस में अड़तीस, आप देख लीजिए फटाफट। और बागपत में पाँच हैं, बाराबंकी में सैंतीस हैं, कासगंज में बारह है, महाराजगंज में सोलह हैं, कुशीनगर में छप्पन है, हरदोई में सैंतीस पद हैं। वहीं पर लखीमपुर खीरी में बीस पद हैं, संभल में पच्चीस है, सिद्धार्थनगर में छब्बीस है, अमेठी में तेईस है, मऊ में तीन है, मुरादाबाद में अठारह पोस्ट है, श्रावस्ती में दस पोस्ट है, मेरठ में आठ पोस्ट है और मुजफ्फरनगर में उन्नीस पोस्ट है और पाँच पोस्ट कन्नौज में, अलीगढ़ में अट्ठाईस पोस्ट हैं। कुल 443 पोस्ट मैंने आपको बता दी हैं, 2100 पोस्ट प्रस्तावित की गई हैं, सोलह सत्तावन पोस्ट अभी और ज़िलों की हैं, उनके भी विज्ञापन धीरे धीरे करके आपको देखने को मिल जाएंगे। कहां पर विज्ञापन आ रहे हैं, कैसे आवेदन करना है, ये वीडियो मैंने डाल दिया है, आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे बड़ी अपडेट और आने वाली भर्तियों के बारे में। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से ये आदेश जारी किया गया है, जहां पर जानकारी दे दी गई है कि कौन-कौन से विज्ञापन कब आएंगे और उनकी एग्ज़ाम कब होंगे। तो देखिए, जो कांस्टेबल जीडी का दो हज़ार बाईस वाला जो विज्ञापन है, ठीक है, उसमें देखिए यहाँ पर जो एग्ज़ाम है वो जनवरी फरवरी 2023 में ये कंप्लीट हो चुका है पूरा, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए ये भी कंप्लीट हो चुका है, ये सभी चीज़ें कंप्लीट है, ठीक है। यहाँ पर जून से बात करते हैं, मई जून से बात करते हैं, तो एमटीएस का देखिए, एमटीएस जो 18 जनवरी 2023 को यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट आया था, उसकी यहाँ पर बात करें तो मई जून में यहाँ पर एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक। फिर यहाँ पर जो आपका selection post examination phase six वाला है, उसमें आपका देखिए छः मार्च का एडवर्टाइजमेंट है, ये ये एडवर्टाइजमेंट है, ये क्लोजिंग डेट है और ये जो एग्ज़ाम है वो जून में कंडक्ट होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आपका जो लद्दाख वाला सिलेक्शन पोस्ट लद्दाख वाला, ठीक है, वो आया था 24 मार्च को, तो इसका जो है जून में एग्ज़ाम होगा। कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल 2023 वाला ये 3 अप्रैल को आया था, 3 मई तक अभी आवेदन लिए गए, जुलाई में इसका एग्ज़ाम होगा। फिर यहाँ पर टेन प्लस टू वाला है आपका, तो ये 9 मई को, ठीक है, आया है और अभी 8 जून तक ये चलने वाला है फॉर्म, और अगस्त 2023 में इसकी परीक्षा प्रस्तावित रहेगी, ठीक है। फिर यहाँ पर मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल में यहाँ पर हवलदार वाला जो विज्ञापन है वो 14 जुलाई को आएगा, ठीक है, यहाँ पर सॉरी 14 जून को आएगा और 14 जुलाई तक रहेगा, सितंबर में इससे एग्जाम हो जाएंगे। सब इंस्पेक्टर इन दिल्ली वाला, ठीक है, दिल्ली पुलिस में 20 जुलाई से आप आवेदन कर पाएंगे, 13 अगस्त तक, अक्टूबर में एग्जाम हो जाएगा। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए 26 जुलाई से 16 अगस्त के बीच में आवेदन लिए जाएंगे, अक्टूबर में एग्जाम होगा। स्टेनोग्राफर ग्रेड सी डी के लिए 2 अगस्त से 23 अगस्त के बीच में आवेदन होंगे और अक्टूबर नवंबर के बीच में एग्जाम हो जाएगा।
फिर यहाँ पर junior Hindi translator, junior translator, senior Hindi translator का जो वैकेंसी है वो 22 अगस्त से 12 सितंबर के बीच में आवेदन लिए जाएंगे और अक्टूबर नवंबर के आसपास इसकी परीक्षाएं हो जाएंगी, ठीक है। फिर यहाँ पर है आपका कांस्टेबल में मेल फीमेल दिल्ली पुलिस में 1 सितंबर से 30 सितंबर के बीच में आवेदन लिए जाएंगे और नवंबर दिसंबर में एग्ज़ाम हो जाएंगे इसके। फिर यहाँ पर दोस्तों अगली जो है अपडेट वो मल्टीटास्किंग के लिए दिल्ली पुलिस में सिविलियंस के लिए, और यहाँ पर आप देखिएगा 10 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में आवेदन लिए जाएंगे। दिसंबर या जनवरी में इसका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, 24 में। फिर ग्रेड सी स्टेनोग्राफर में ये आपके यहाँ पर आवेदन लिए जाएंगे, फरवरी मार्च 2024 में एग्ज़ाम हो जाएगा। फिर यहाँ पर यूडीसी ग्रेड लिमिटेड डिपार्टमेंट में लिए ये आपकी आवेदन डेट है, फरवरी मार्च 2024 में यहाँ पर एग्ज़ाम हो जाएगा इसका। ग्रेड सी स्टेनोग्राफर में ये देखिए 2023 में ये आवेदन लिए जाएंगे, अभी सितंबर में अक्टूबर के बीच में, और फरवरी मार्च 2024 में यहाँ पर एग्ज़ाम हो जाएगा। फिर J S A L D C की जो वैकेंसी आती है वो सितंबर अक्टूबर में आवेदन होंगे, फरवरी मार्च में एग्ज़ाम होगा 2024 में। सेंट्रल वाला जो आपका असिस्टेंट ग्रेड लिमिटेड की यहाँ पर वैकेंसी आती है ये आपका 29 सितंबर से अक्टूबर के बीच में आवेदन लिए जाएंगे और फरवरी मार्च 2024 में एग्ज़ाम होगा। फिर यहाँ पर J S A L D C grade में इसका जो आपका आवेदन है 6 अक्टूबर से 27 अक्टूबर, एग्ज़ाम फरवरी और मार्च में। S S A U D C grade limited department में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जो होता है वो 2023 अक्टूबर में वैकेंसी आएगी 13 अक्टूबर को, और 2 नवंबर तक आवेदन होंगे और इसका भी जो एग्ज़ाम है फरवरी मार्च 2024 में होगा। तो ये पूरा शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया है। अब आपको जानकारी मिल गई होगी कि कौन कौन सी कब भर्ती आएगी, उसका एग्ज़ाम कब होगा, तो उसी हिसाब से आप तैयारियां तेज कर दें। जो इसमें समय दिया होता है उसी हिसाब से वैकेंसियाँ आ जाती हैं, उसी समय से एग्ज़ाम भी करा लिया जाता है। तो ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।